हलो स्टूरेंस वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल चोगरोफी गुरू तोड़े वी आ गोईंग तो डिसकस अबाउट क्लास नाइन साइंस वर्कशीट नंबर 40 तोड़े वर्कशीट इस गोईंग तोड़े वाली आज के मारी वर्कशीट और ये जो हमारा वीडियो रहेगा केवल दो मिनिट करेगा विकॉज इन साइंस वी आ गोईंग तो डिसकस अबाउट तो अम केवल सोलिशन वो डिसकस करने वाले हैं लेट्स बिगिन अज इस वीजिबल ऑन यू स्क्रीन जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ओपर देख पा रहे हैं इस वर्कशीट नंबर 40 आर सब्जेक्ट साइंस और देट 5th ओफ ऑक्तूबर 2020 and today's topic is force and law of motion जिसमें हम second law of motion है उससे related exercise है वो करने वाले हैं in this worksheet total five questions are given five questions दिये गए है पहला जो question दिया गया है that is drive the mathematical form of second law of motion यानि कि हमें second law of motion है उसकी mathematical form है उसको calculate करना है उसको निकालना है तो इसका answer आपकी worksheet में दिया गया है this is long answer type question है तो काफी थोड़ा length ही रहेगा इतना ज्यादा भी length ही नहीं रहेगा तो you have to write आपको write करना है from here to here यहाँ पर आपको change in momentum, initial momentum, final momentum हमें दी गए हो तो कैसे हम momentum है उसको calculate कर सकते है applied force है कैसे calculate कर सकते है तो वो सब कुछ हमें यहाँ पर mention करना है तो यह आपका इतना answer हैगा जो second question दिया गया है what will be the momentum of a car parked at roadside अगर roadside में car parking की गई है तो उसका momentum क्या होगा the velocity of the car stopped and the roadside is 0 क्योंकि वो रुकी हुए तो velocity क्या है 0 है so its momentum will also be 0 तो वो भी 0 रहनी है third question is there the velocity of an object of 100 kg is increased from 5 meter per second to 8 meter per second in 6 second find out the amount of force acting on it यानि कि एक object है जिसका mass जो दिया गया है वो 100 kg है और उसकी जो speed है वो 5 meter per 3 second से 8 meter per 3 second तक चली जाती है कितने time में? 6 second में तो हमें उसका force है वो याद करना है जिसको हिंदी ही बोलते है बल तो इसके लिए हमारे पास हमें क्या क्या दिया गया है हमें दिया गया है mass of an object हमें mass दिया गया है कितना है यह? 100 kg है time दिया गया है that is 6 second initial velocity of object जिसको हम U से write करते हैं वो है 5 meter per second 5 meter per second final velocity of the object V is equal 8 meter per second यानि कि यह सब कुछ हमें दिया गया है तो हम force को कैसे निकालते हैं formula आपको पता होगा कि M multiply by V minus U divided by T तो यहाँ पे 100 हमारा mass दिया गया है 8 जो velocity दिगे final velocity 5 हमारी initial velocity है और 6 से 6 से हम divide करेंगे तो हमें 50 newton है वो हमें प्राप्त होगा यह हमारा answer हैगा यानि कि जो force है वो 50 newton है यहां उसके बाद next question है fourth question जो हमें दिया गया है A truck of 100 kg mass is moving with a speed of 0.5 meter per second एक truck है जो 100 नहीं 1000 kg mass है उसका और वो move कर रहा है कि speed से? 0.5 meter per second के speed से हमें इसका momentum होगा calculate करना बड़ा आसान सा है momentum कैसे calculate करते हैं mass को multiply करते हैं velocity से तो यहां पे 1000 kg multiply by 0.5 meter per second है जो हमारी velocity उससे हम multiply करेंगे तो हमें जो momentum प्राप्त होगा वो होगा 500 kg meter per second इसके SI unit है वो kg meter per second है तो यह ज़रूर लिखना है आपका answer वो सही नहीं होगा complete नहीं होगा फिप जो last question दिया गया है define momentum also write its SI unit है वो भी हमें write करना है तो momentum क्या होता है the momentum of an object is the product of its mass and velocity यानि कि mass and velocity को यहां पे हमने जैसे किया तो इनको जब multiply करते हैं हम गुननफल करते हैं इनको तब हमें क्या प्राप्त होता है momentum प्राप्त होता है इसके SI unit क्या है kilogram meter per second जो हमने यहां पर mention किया तो यह थी हमारी आसान सी छोटी सी worksheet जिसमें हमने केवल solution वो discuss किया उमेद करता हूँ आपको सभी questions के answer है वो समझ में आये होंगे answer मिल गया होगा इस channel को like, share, subscribe जरूर केजिए और आपके एक छोटी सी comment का भी बेट रहता है आज के लिए बस इतना ही thank you, bye bye, have a nice day